नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं PRACTICE SET को लेकर। दोस्तों, यहाँ पर हम लोग डेली एक प्रैक्टिसेस करेंगे हिंदी का, जो आपका ये जो ज्ञान मुद्रा पब्लिकेशन हाउसिंग पब्लिकेशन हाउस जो है, इस बुक का ये PRACTICE SET है और काफ़ी ज़्यादा जो आपका VDO RE EXAM होने वाला है उसके लिए बिल्कुल सूटेबल है, क्योंकि इसमें जो भी क्वेश्चंस और जिस तरीके से पैटर्न फॉलो किया गया है, बिल्कुल मैंने एज इट इज़ वही पैटर्न यहाँ पर वीडियो एग्जाम में देखा है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं और इस बुक में टोटल थर्टी PRACTICE SET दिए गए हैं, जो मैं एक एक करके डेली यहाँ पर मैं हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, ये प्रैक्टिसेस है, आप लोग इस PRACTICE SET को करिएगा और फिर बाद में अपना स्कोर भी हमें कमेंट बॉक्स में नीचे बताइएगा कि आपकी जो ये फिफ्टी क्वेश्चन का PRACTICE SET है, PRACTICE SET 1, इसमें कितने मार्क्स सही निकल रहे हैं। इस तरीके से हम लोग थर्टी प्रैक्टिसेस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए आपका यहाँ पर जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर पैसेज दिया गया है, आप लोग इस पैसेज को पढ़ सकते हैं। प्रातःकाल का भ्रमण स्वास्थ्य के लिए वरदान है। <clears throat> तो इस पैसेज को पढ़ के आपको आंसर्स यहाँ पर देने हैं। तो मैं पैसेज को पढ़ देता हूँ यहाँ पर। तो प्रातःकाल का भ्रमण स्वास्थ्य के लिए वरदान है। घर की चार दीवारी से बाहर प्रकृति की रमणीय खुले वातावरण में शुद्ध वायु सेवन करने का अवसर प्राप्त होता है। शरीर में छाया हुआ आलस्य काफूर हो जाता है। वह व्यायाम का दूसरा रूप है। इसमें शरीर में नई स्फूर्ति व चेतना पैदा होती है। गर्मियों में पाँच, गर्मियों में इससे शरीर में नई स्फूर्ति व चेतना पैदा होती है। गर्मियों में प्रातः पाँच और सर्दियों में छः बजे का समय प्रातः भ्रमण के लिए आदर्श समय है। प्रकृति के उन्मुक्त वातावरण प्रकृति के उन्मुक्त वातावरण में पर्वतीय शीतल वायु प्राणियों का स्वागत करती है। वृक्षों पर चहकते पक्षी, कोयल की मधुर आवाज़, मुस्कुराते फूल तथा उन पर गुंजर करते हुए भंवरे मन को प्रसन्न कर देते हैं। सूर्य के आगमन से चारों ओर छाया अंधकार तिरोहित हो जाता है। खुली हवा में सांस लेने से फेफड़े साफ होते हैं और शरीर में शुद्ध रक्त का संचार होता है। भ्रमण से वापस लौटते हुए सूर्य की किरणें स्मरणीय स्मरणीय लगती हैं। प्रातः का भ्रमण स्वास्थ्य के लिए सर्वोत्तम और सस्ता उपाय है। तो इस गद्यांश को पढ़कर आपको निम्नलिखित प्रश्नों के यहाँ पर उत्तर देने हैं। तो सबसे पहले है, उपयुक्त गद्यांश के उपरोक्त गद्यांश के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक आपके हिसाब से यहाँ पर क्या हो सकता है? तो दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको आंसर्स बताए हुए चलता हूँ, आप लोग अपने आंसर्स वीडियो को पॉज करके खुद से करेंगे इसको और फिर हमें स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे। तो यहाँ पर जो इसका पहला आंसर, इसका जो सबसे सही आंसर इसका हो सकता है वो हो सकता है प्रातः काल का भ्रमण, ये इसका सही शीर्षक हो सकता है। नेक्स्ट आ जाते हैं अगला गद्यांश की तरफ, यहाँ पर बढ़ते हैं। दो से पाँच तक के प्रश्नों का आंसर इस गद्यांश के आधार पर देना है। तो जिन कर्मों में किसी प्रकार का कष्ट या हानि सहने का साहस अपेक्षित होता है, उन सब सबके प्रति उत्कंठापूर्ण आनंद उत्साह के अंतर्गत लिया जाता है। कष्ट या हानि के भेद के अनुसार उत्साह के भी भेद हो जाते हैं। साहित्य मीमांसकों ने इसी दृष्टि से युद्धवीर, दानवीर, दयावीर इत्यादि भेद किए हैं। इनमें सबसे प्राचीन और प्रधान युद्धवीरता है, जिसमें आघात, पीड़ा या मृत्यु की परवाह नहीं रहती। इस प्रकार की वीरता का प्रयोजन अत्यंत प्राचीन काल से चला आ रहा है, जिसमें साहस और प्रयत्न दोनों चरम उत्कर्ष पर पहुँचते हैं। पर केवल कष्ट या पीड़ा सहन करने के साहस में ही उत्साह का स्वरूप स्फुरित नहीं होता।
उसके साथ आनंदपूर्ण प्रयत्न या उसकी उत्कंठा का योग चाहिए। तो ये दोस्तों आपको पढ़ना है, इससे आपको आंसर देने हैं। तो पहला क्वेश्चन है इसके हिसाब से कि उत्साह के भेद किस आधार पर किए गए हैं। तो उत्साह के भेद किस आधार पर किए गए हैं, तो इसका आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा कष्ट या हानि के भेद के आधार पर। नेक्स्ट है, युद्ध वीरता के लिए किस प्रकार की प्रकृति अपेक्षित है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, साहस, प्रयत्न और कष्ट सहने का धीरज। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका है, साहित्य मीमांसकों ने वीरता के कौन-कौन से भेद किए हैं? तो साहित्य मीमांसकों ने वीरता के कौन-कौन से भेद किए हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा युद्धवीर, दानवीर और दयावीर। तो ये थे दोस्तों यहाँ पर पैसेज रिलेटेड क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, फिफ्टी क्वेश्चंस के आंसर आपको यहाँ पर करते हुए चलने हैं, जो फिफ्टी क्वेश्चन है, ठीक है। और फिर लास्ट में आपको यहाँ पर बताना है, इस तरीके से थर्टी PRACTICE SET है, तो सारे PRACTICE SET यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो ये पहला PRACTICE SET है, इसका जो भी आपके जितने भी क्वेश्चन सही निकल रहे हैं उसका हमें रिप्लाई कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो नेक्स्ट है, उत्कंठापूर्ण आनंद किसके अंतर्गत लिया जाता है? तो उत्कंठापूर्ण जो आनंद है वो लिया जाता है उत्साह के अंतर्गत। नेक्स्ट आ जाते हैं, भारत सरकार की ओर से विदेशी सरकारों, उनके राजदूतावासों, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों तथा स्वदेश स्थित कार्यालयों को जो पत्र लिखे जाते हैं वे किस श्रेणी में आते हैं? ध्यान रखना है यहाँ पर किस पत्र की बात की जा रही है। यहाँ पर बात की जा रही है कि भारत सरकार की ओर से विदेशी सरकारों, उनके राजदूतावासों, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों तथा स्वदेश स्थित कार्यालयों को जो पत्र लिखे जाते हैं वे किस श्रेणी में आते हैं? तो ये किस श्रेणी में पता पत्र आते हैं? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा सरकारी पत्र। नेक्स्ट आ जाता है, जब किसी अधिकारी का ध्यान किसी सरकारी मामले की ओर व्यक्तिगत तौर पर आकर्षित करना होता है तब किस तरह के पत्र लिखे जाते हैं? तो दोस्तों जब किसी अधिकारी का ध्यान किसी सरकारी मामले की ओर व्यक्तिगत तौर पर आकर्षित करना होता है तब उसे अर्धशासकीय पत्र लिखे जाते हैं। कौन से पत्र लिखे जाते हैं? अर्धशासकीय पत्र। नेक्स्ट देखते हैं, किसी प्रकार किस किसका प्रयोग तब किया जाता है जब कोई पत्र मूल रूप से प्रेषक को वापस लौटाया जाता है? तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि किसका प्रयोग तब किया जाता है जब कोई पत्र मूल रूप से प्रेषक को वापस लौटाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पृष्ठांकन, यानी ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसी संदर्भ या विषय वस्तु का कम से कम शब्दों में तथ्यपूर्ण एवं सुस्पष्ट पुनर्लेखन क्या कहलाता है? दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है, किसी संदर्भ या विषय वस्तु का कम से कम शब्दों में तथ्यपूर्ण एवं सुस्पष्ट पुनर्लेखन क्या कहलाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी संक्षेपण। नेक्स्ट आ जाता है, हिंदी भाषा में कितने स्वर हैं? तो दोस्तों हिंदी भाषा में कितने स्वर हैं, यहाँ पर आपको सही आंसर जो देना है वो आपका हो जाएगा ग्यारह स्वर हैं। हिंदी भाषा में कितने स्वर हैं? ग्यारह स्वर। नेक्स्ट है, हिंदी में ध्वनियाँ कितने प्रकार की होती हैं? तो दोस्तों हिंदी में ध्वनियाँ कितने प्रकार की होती हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, वर्ण तालिका के अनुसार ह्रस्व, दीर्घ और लुप्त क्या है? तो ह्रस्व, दीर्घ और लुप्त क्या होता है? ये स्वर होते हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर एंड सॉरी लुप्त नहीं, प्लुत स्वर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं, निम्नलिखित में पुल्लिंग शब्द कौन सा है? तो इसमें जो पुल्लिंग शब्द होगा यहाँ पर वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट आता है, निम्नलिखित विकल्पों में पुल्लिंग शब्द कौन सा है? तो इसमें पुल्लिंग शब्द कौन सा हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात कर रहे हैं तो इसका पक्षी जो है ये पुल्लिंग शब्द हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो इसमें कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? फिफ्टीन नंबर की यहाँ पर बात हो रही है, तो इसमें जो है आय, ये स्त्रीलिंग हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्न में स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? तो इसमें स्त्रीलिंग शब्द आपको बचाना है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में, तो गरिमा। नेक्स्ट आ जाता है, संधियाँ तीन प्रकार की होती हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक संधि का प्रकार नहीं है? तो आपको पता है स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, ये तीन प्रकार की संधियाँ होती हैं, अनुस्वार संधि नहीं होती, यानी ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाता है, उल्लंघन का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसमें जो उल्लंघन का सही संधि विच्छेद हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उत प्लस लंघन। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित शब्दों में स्वर संधि को पहचानिए। तो इसमें स्वर संधि को आपको यहाँ पर पहचाना है, तो इसका आंसर हो जाएगा विद्यालय, विद्या प्लस आलय, जो कि एक स्वर संधि है। नेक्स्ट आ जाता है, पो प्लस अन किस स्वर संधि का उदाहरण है? तो पो प्लस जो अन है वो किस स्वर संधि का उदाहरण है आपको बताना है, तो आंसर हो जाएगा अयादि संधि। ठीक है, पो प्लस अन अयादि संधि का उदाहरण है, यानी ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, यथाविधि में कौन सा समास है? तो दोस्तों यथाविधि काफ़ी फेमस ये समास इसमें है, यथाविधि इसमें समास है अव्ययी भाव समास। नेक्स्ट आता है, गुरुदेव शब्द शब्द में समास है, तो गुरुदेव शब्द में कौन सा समास है? तो इसका आंसर हो जाएगा कर्मधारय समास। गुरुदेव शब्द में कौन सा समास है? कर्मधारय समास। आगे बढ़ते हैं, अधिमानता में प्रयुक्त उपसर्ग बताएँ। तो अधिमानता में जो उपसर्ग है वो कौन सा उपसर्ग है? तो हो जाएगा अधि। नेक्स्ट आ जाता है, संकल्प शब्द में उपसर्ग बताइए। तो संकल्प शब्द में कौन सा उपसर्ग होगा? तो इसमें हो जाएगा सम, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, औपचारिक शब्द में प्रत्यय लगा है, तो औपचारिक में कौन सा प्रत्यय है? इक प्रत्यय है, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। आगे है, निम्नलिखित में से किस शब्द में नी प्रत्यय नहीं लगा है? तो शेरनी, मोरनी, कुटनी, कुटनी, इनमें सब में नी प्रत्यय है, बट नौकरानी में आनी प्रत्यय है, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका सही आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो इसमें से कौन सा शब्द जो है वो तत्सम नहीं है, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा आंख, जो कि एक तत्सम शब्द नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? तो इनमें से कौन सा शब्द तत्सम है ये आपको बताना है। 28 में हो जाएगा ए अग्र है, जो कि एक तत्सम शब्द है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित निम्न में से विदेशी शब्द कौन सा है? तो इसमें विदेशी शब्द की अगर हम बात करते हैं तो इसमें जो विदेशी शब्द हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अमीर। आगे बढ़ते हैं, राज्यपाल में कौन सी संज्ञा है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राज्यपाल इसमें कौन सी संज्ञा होगी? तो जैस है, इसमें कौन सी संज्ञा होगी आप लोग बता सकते हैं, इसको बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। इसमें जातिवाचक संज्ञा होगी, क्योंकि जात राज्यपाल का जो पर्टिकुलर नेम होगा वो एक व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। नेक्स्ट है, इसमें से भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो इसमें भाववाचक संज्ञा आपको बतानी है, काफी अच्छा क्वेश्चन है ये। इसमें भाववाचक संज्ञा होगी ऑप्शन नंबर डी चिंता। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं।
पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तो पुरुषवाचक सर्वनाम के आपको भेद बताने हैं, कितने भेद होते हैं, तो आंसर हो जाएगा तीन। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद होते हैं। नेक्स्ट है, वह स्वतः ही जान जाएगा में वह सर्वनाम है, तो वह इसमें कौन सा सर्वनाम है ये आपको बताना है। वह स्वतः ही जान जाएगा, इसमें वह कौन सा है, तो हो जाएगा निजवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट आ जाते हैं, पापी में कौन सा विशेषण है? तो पापी में अगर हम विशेषण की बात करते हैं तो इसमें हो जाएगा गुणवाचक विशेषण। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा क्रिया विशेषण का भेद नहीं है? तो इनमें से कौन सा है जो कि क्रिया विशेषण का भेद नहीं है? तो ऑप्शन नंबर सी जातिवाचक ये क्रिया विशेषण का भेद नहीं है। नेक्स्ट आ जाता है, मोह शब्द का कौन सा विशेषण है? तो मोह शब्द के अगर हम विशेषण की बात करते हैं तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गुणवाचक विशेषण। नेक्स्ट आता है, मीरा जोर से हंसी या वाक्य किस क्रिया को समुचित, किस क्रिया का समुचित उदाहरण है? तो इसका आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा आपका थर्टी सेवन का ए यानी अकर्मक क्रिया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्रिया विशेषण है, तो इसमें क्रिया विशेषण कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी धीरे धीरे। नेक्स्ट है, उनके बिना तुम कुछ नहीं हो, वाक्य में संबंध बोधक शब्द कौन सा है? तो वाक्य में जो संबंध बोधक शब्द है इसमें वह है बिना। नेक्स्ट है, कौन सा समुच्चय बोधक अव्यय नहीं है? तो इसमें कौन सा समुच्चय बोधक अव्यय नहीं है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आजन्म। नेक्स्ट आता है, जिन अव्ययों का संबंध वाक्य से नहीं वक्ता के हर्ष शोक आदि भावों से होता है वे होते हैं, तो उन अव्ययों को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए विस्मयाधिबोधक अव्यय। नेक्स्ट है, कौन सा शब्द अनुपम का पर्यायवाची है? तो अनुपम का पर्यायवाची हो जाएगा अद्वितीय, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट है, गेह का पर्यायवाची कौन सा है? तो गेह का पर्यायवाची होगा ग्रह, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, आचार का विलोम शब्द बताना है, तो आचार का क्या हो सकता है? आचार का हो जाएगा अनाचार, यानी ऑप्शन, सॉरी ये नहीं, अनाचार लिखा हुआ है, अनाचार, ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रवृत्ति का विलोम क्या हो सकता है? तो प्रवृत्ति का जो विलोम होता है वो होता है निवृत्ति, यानी ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अवली आविल शब्द युग्म का सही अर्थ है। तो अवली और आविल शब्द, शब्द युग्म है, इनका जो सही अर्थ है वो क्या हो सकता है आपको बताना है। अवली और आविल शब्द का सही अर्थ युग्म क्या है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पंक्ति और गंदा। नेक्स्ट आ जाता है, बलि और बलि शब्द युग्म का सही अर्थ है। तो बलि मतलब कि बलिदान और बलि मतलब वीर, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाते हैं, प्रत्यय वह, प्रत्यय शब्द वह शब्दांश है जो, तो प्रत्यय क्या होता है जो किसी शब्द के बाद में जुड़ता है, यानी ऑप्शन नंबर किसी शब्द के आगे जुड़ता है, शब्द में कहीं भी जुड़ सकता है। इसका आंसर हो जाएगा किसी शब्द के बाद में जुड़ता है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, कौन सा शब्द शुद्ध है? तो अंत्याक्षरी यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट आ जाता है निम्न में शुद्ध शब्द बताइए, तो इसमें शुद्ध शब्द हो जाता है पूजनीय, यानी ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाता है। तो दोस्तों ये था PRACTICE SET नंबर वन। इसी तरह से डेली आपको एक PRACTICE SET मिलेगा हिंदी का। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को, अ, शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें और आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं कि आपके इसमें कितने क्वेश्चन सही निकल रहे हैं। मिलते हैं नए PRACTICE SET के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।